आज आपके साथ शेयर करेंगे बहुत ही आसान रेसेपी चावल के आटे से मीठी और बहुत जादो सॉफ्ट रोटी जिसको बनाना बहुत ही आसान है एक दन आप बड़े आराम से चावल के आटे की रोटी को बनाना शुरू करते हैं है है तो चली है आज हम चावल के आठे की आपको रोटी दिखाते हैं कि बहुत ही आसान है चावल के आठे की रोटी को बनाना देखी ज़्यादय मश्किल नहीं है यह बढ़ग होता है तो अब धुकान से जब पर परचेस करें तो नया चावल काठा होना चाहिए ज्याद़ लेकिन लाने के बाद फिर भी आप उसको चाल लिए इसको हमने पहरी चाल लिया है यह आटा चना हुआ है हमारा एक कप हम आटा और लेंगे यह दो कप आटा हो गया तो यह 500 ग्राम है हाप्टी स्पून नमक डाल देंगे पाते है इसको बाधा है यह लिए इसको बादा लेंगे अच्छे से गरम होले देंगे पानी अच्छे से उबल गया है तो यह हमने आटा रखा रहा है अब हम इस आठे को इसमें डाल देंगे, गरमी गरम में डालना है, इसके बाद आठे को देखे तुरती गैस बंद कर देना है, जब पानी अच्छे सो बनने लगे, फिर हम इस आठे को डाल देंगे, और गैस को आफ कर देंगे, और हम इसको साथ ही खुरा मिक्स कर लेंगे, जासे जासे मिक्स होगा ऐसे यह पानी सोखेगा इसको थो इसमें तरची चलाए इस तरीके से अब इसको चूले से उतार लेंगे और फिर उसी बाली तसले में जिसमें हमने अभी अठा रखा था उसी में इसको निकाल लेंगे पलटलने महा है सारे आटे को कड़ाई से निकाल ली है अब इस आटे को गरम है आटा तो इसको फुरा सा इसको इस तरी सरी कि सभी ढग देंगे इसको ठंटा होने देंगे जो इसमें बनेगा उसी चाहिए आटा बहुत जादा सौफ्ट हो जाए यह आटे को पांच मिनिट हो गए है तक अच्छे से इसको गूंड़ना है देखें इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी जब आपको लगी किसे पानी की जरूरत है तभी आप डालें पहले से बहुत सारा डाल देंगे तो यह आटा खराब हो जाएगा तो हमें आटे को बहुत सौफ्ट रोने तर तर अपर तीन कब ले रहें तो 1 ततर तीन कब ले रहे हैं तो जी स्था था चेसे मेचिक में पानी कट्टा कर दीया अब पता चलेगा कि आप हम बेंसे में पानी की तबने हो कि यह थोड़ा-थोड़ा पानी जालें दालेंगे जतता हमने this को धजितर विज्प बहुत अरा यह और फिर में बनाना शुरू करते हैं अभी लगा लेंगे तेल लिए तोड़ने के लिए लगा के साथ यह तोड़ने के लिए लगाया असे बीलेंगे सुखे आठे के साथी बना लेंगे इसकी जम सी दखने कर दें किया जैको कर दें समय जखनां सकते हैं। जबना लें तक लिए अनरी व्यान में बना लेंगे को लाकूंआएटा जाता करते के जुँआ कि कि पूरी सी नतय रहेके साथ हिए। अब हम इसको फिर से सु 葉ई लगाइंगे आपको लगा नहीं आपको नो हमें अब आपको रखनेगे तो हमेंदी कurni जुड़ें अब रखे हैं दूसार तरीकर दिखा रहे हैं तो इस तरीके से लिए रखे और दबा देंगे कि अब कि आड़ा यह हम निकाल लेंगे अगर इसे चाल भी भी बना सकते हैं। तो ऐसे भी देखें। अगर मातं tv बने हैं इसके पूरी आप देखे convince पूरी भी अदीजिसरे तवत दिया है जिसमें को सीऊ और तर acompan सुखते गला हो, तो नहँंद हम आराम केया, कि दोस्को चुछ का पर फिर राम감 को दोशने में हां ने खिंगा हुए तरह से कर तबे पर तेल लगा देंगे तो आप से रोटी घूमेगी देखें बिल्कुल कोई जरूरी नहीं है कि हम नॉनिस्टिक में ही बना सकते हैं कि आपको इसमें भी बहुत आराम से डेलिविस कलने वाले तबे में भी हैं हम दूसरे तरब से भी अच्छे से सिख गई है अब इसको ऐसे पलट दें और छोड़ दें इसको यह अपने आपी फूलेगी देखें इदे देर देर ऊट रही है ना रोटी तो यह फूलती है बहुत अराम से आप इस तरीके से कोई कपड़ा ले ले और जैसे हम गियों की र अब इसको रख देंगे इस पलीट में अब ऐसे करके दूसरी वाली भी डालेंगे अब इस प्राइब देखिए हम आपको देखा रहे हैं इतनी ज्यादा सॉफ्ट और बहुत ज्यादा फूली भी रोटी बनेगी है बहुत ज्यादा सॉफ्ट होती है इसको चाहे आप शाम को भी खाए अरुसुबा की बनी भी है 5-6 घंटे के बाद भी खाएंगे तब भी आपके रोटी एक्तम सॉफ्ट लगेगी सब तयार हो गई है बहुत ही जाता सॉफ्ट और नर्म बनी है तो आप लोग भी ट्राइ करें इसको चावल की रोटी के साथ रखिए हमने ये बहुत बहुत कुछ रहें